Ranawat diet में आपका स्वागत है। जय श्री रामाकृष्ण। कोविड का कहर जारी है, उसमें काफ़ी लोगों को सांस की दिक्कतें होती है, तो उसके लिए अच्छे अच्छे एक्सपर्ट होते हैं, वो एडवाइस देते हैं, पर काफ़ी लोगों के पास में ये एडवाइस मिल नहीं पाती है, ढूंढते हैं तो उसके लिए क्या करें। सांस लेने में कठिनाई और दिक्कत हो तब प्राणायाम कैसे करना है, कैसे नहीं करना है, क्या करना है, उसके लिए मैं आज आपको अच्छे एक्सपर्ट की जो जानकारी है वो आपको दे रहा हूँ। ये सब जानने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें, अधिक से अधिक शेयर करें, शेयर करें। मैं डॉक्टर गुना सिंह राणावत, साइकोलॉजिस्ट और डाइटिशियन, आज आपको बता रहा हूँ कि संक्रमित हैं तो डॉक्टर से पूछ ब्रीदिंग एक्सरसाइज करें, लाभ ज़रूर मिलेगा। भास्कर नॉलेज सीरीज है, उसकी आपको बता रहा हूँ मैं। कपालभाति अनुलोम विलोम से ब्रीदिंग पैटर्न सुधारने में मदद मिलेगी। प्रश्न, क्या आप भाप लेना ब्रीदिंग सुधारने या संक्रमण कम करने के लिए फ़ायदेमंद है? उसका जवाब है, फेफड़ों में कई समस्याओं से भाप लेने को कहा जाता है। नाक बंद व कंजेशन से आराम मिलता है। दिन में दो से तीन बार भाप लेने से कोविड के कई मरीजों को फ़ायदा हुआ है, लेकिन अंतिम विकल्प न माने। कंजेशन में क्षणिक राहत हो सकती है, लेकिन संक्रमण मुक्त होने के लिए गारंटी नहीं है। संक्रमण मुक्त होने का सावधानी रखें। दूसरा सवाल, यदि कोई व्यक्ति एक मिनट तक सांस नहीं रोक सकता या हल्की कसरत में ही सांसें फूलने लगती है तो क्या ब्रीदिंग सुधारने के लिए कोई विशेष प्रक्रिया है? इसका उत्तर है, सबसे पहले ये समझें कि यदि व्यक्ति किसी व्यक्ति को हल्की सी कसरत में सांस फूलने लगती है तो बहुत मुमकिन है कि वह मोटापे से ग्रसित हो या हृदय रोग की दस्तक हो, इसलिए सबसे पहले इसकी अतिरिक्त रूप से जांच करवाएं। दूसरी बात, ब्रीदिंग एक्सरसाइज निश्चित रूप से लाभदायक है। इसका संपूर्ण स्वास्थ्य पर अनुकूल प्रभाव असर होने की संभावना है। कपालभाति, अनुलोम विलोम ब्रीदिंग पैटर्न्स को सुधार में लाने में मददगार हैं, लेकिन यदि सांस की किसी तकलीफ की समस्या बनी रहती है तो जांच करवाएं। कुल मिलाकर इन व्यायामों की मदद की दृष्टि से देखें, इन्हें सीधे तौर पर समाधान न मान लें। साथ ही हमें किस तरह से भ्रमित करने वाली जानकारियों से बचना चाहिए जिस बात की विशेषज्ञ पुष्टि न करें। तीसरा सवाल, जो संक्रमित हो चुके हैं क्या उन्हें व्यायाम करना चाहिए? ब्रीदिंग से जुड़ी क्या चीज़ें कर सकते हैं? इसका उत्तर है, यह इस बात पर निर्भर करता है कि संक्रमण के बाद रोगी किस स्थिति में है। यदि रोगी के फेफड़े बुरी तरह से संक्रमित हो चुके हैं और सांस लेना बाधित हो रहा है तो ऐसी निश्चित है तौर पर किसी तरह अतिरिक्त सलाह नहीं दी जा सकती। वही बहुत से वे लोग जो संक्रमित हैं लेकिन किसी तरह से कष्टदायक लक्षण नहीं है या जो संक्रमित होने के बाद सांस लेने से पाने की स्थिति में होते हैं, वे संभवतः ब्रीदिंग एक्सरसाइज कर सकते हैं, लेकिन यह भी संबंधित डॉक्टर की सलाह पर ही करें। इसे इस प्रकार समझें कि संक्रमण के बाद फेफड़ों को बहुत नुकसान होने का जोखिम होता है, इसलिए अतिरिक्त सावधानी आवश्यक है। इसके लिए यदि आप संक्रमण के बाद में भी अपने आप को किसी तरह व्यायाम करने के योग्य समझते हैं तो आपका इलाज कर रहे डॉक्टर से पूछें। चौथा सवाल, संक्रमण के बाद गले में खराश अक्सर देखी गई है, ये लक, मुख्य लक्षण भी हैं। इसके लिए गरारा करने के साथ गले के व्यायाम कर सकते हैं। संक्रमण, इसका उत्तर है संक्रमण के किसी भी लक्षण के बाद केवल जांच, आइसोलेशन और डॉक्टर से परामर्श ही उचित है। आम दिनों में देखा गया कि गरारे कराने से निश्चित तौर पर गले में खराश और आराम मिलता है और कोविड संक्रमण के बाद में ऐसी गले की खराश से सामना होता है। पांचवा सवाल, कोरोना संक्रमण में नाक बहना, नाक बंद होना और गंध न आना प्रमुख लक्षण बताए जाते हैं। नाक के जरिए ब्रीदिंग सुधारने के लिए क्या व्यायाम किया जा सकता है? यदि व्यक्ति सामान्य रूप से बैठकर गहरी सांस लेना लेता है तो वह बहुत ही हद तक अपने फेफड़ों को बेहतर सुनिश्चित करता है। हमें शारीरिक व्यायाम के साथ साथ ब्रीदिंग एक्सरसाइज की भी कीमत समझनी चाहिए, लेकिन यह भी समझना होगा कि कोविड संक्रमण फेफड़ों को बहुत व्यापक स्तर पर नुकसान पहुंचाने की क्षमता रखता है। बहुत से मरीजों को H R C T scan की भी सलाह दी जा रही है ताकि उनके फेफड़ों की स्थिति का पता लगाया जा सके। ऐसे में अपने फेफड़ों को अतिरिक्त कष्ट देना बड़ी मुश्किल खड़ी कर सकता है। इसलिए संक्रमण के बाद भी यदि आप खुद को सक्षम समझते हैं तो किसी डॉक्टर से पूछकर ब्रीदिंग एक्सरसाइज करें, तब इलाज के लिए साथ-साथ इसके अतिरिक्त सकारात्मक परिणाम देखने को मिलेंगे। अर्थात आपको प्राणायाम करना है। आपके घर के अंदर जो लोग बीमार नहीं हैं उन लोगों को भी अनुलोम विलोम और प्राणायाम करेंगे तो मानसिक स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा, ऑक्सीजन की सप्लाई है वो भी अच्छी रहेगी और आप भी अच्छे रहेंगे, आपके परिवार भी अच्छे रहेंगे। सार्थक टिप्पणी करेंगे तो टिप्पणी का जवाब दूंगा। मिलते हैं नए अपडेट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। स्वस्थ रहें, मस्त रहें।